Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, अभी स्टेट के mop up राउंड के शेड्यूल जारी हो रहे हैं। किसी किसी स्टेट की ऑफलाइन Counseling है तो किसी किसी स्टेट की ऑनलाइन Counseling है। बाकी किसी स्टेट में mop up राउंड की चेंजिंग इतनी ज़्यादा नहीं है, लेकिन यूपी में इस बार mop up राउंड के लिए भी चेंजेज है। mop up राउंड के लिए चेंजेज ये है कि इसमें पहले ऑफलाइन mop up राउंड हुआ करता था, इस बार से यूपी में भी ऑनलाइन mop up राउंड होगा। और ये स्टूडेंट के लिए खुशी की बात है कि अभी उनको ऑफलाइन के लिए जाना नहीं पड़ेगा, ऑनलाइन ही seat अलॉटमेंट हो जाएगा, जिससे उनको आने जाने की परेशानी से वो बच सकते हैं। और जो उनको डीडी लेके जानी होती है, fees की डीडी लेके जानी होती है, पहले डीडी बनवानी होती है और उसके बाद में काफ़ी प्रॉब्लम आती है ऑफलाइन में, तो इस बार यूपी ने जो mop up राउंड का शेड्यूल है वो ऑनलाइन कर दिया है। यूपी ने पहले भी डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का जो शेड्यूल था वो ऑनलाइन किया था, वो भी प्रोसेस ऑनलाइन हुआ था, जिससे स्टूडेंट को काफ़ी राहत मिली थी। अभी ये जो mop up राउंड ऑनलाइन हुआ है, इससे भी स्टूडेंट को काफ़ी सारी राहत मिलेगी। मैं आपको यहाँ पर एक बार शेड्यूल बता देता हूँ, उसके बाद रूल बताता हूँ कि कौन से कैंडिडेट इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, कौन से कैंडिडेट पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं इसमें। तो सबसे पहले इसमें ऑनलाइन registration है, सिक्स से नाइन दिसंबर ट्वेंटी टू दोपहर दो बजे तक है। ये सभी कैंडिडेट को वन थाउजेंड रुपीज पे करके करना है। जिसको फर्स्ट और second राउंड में seat नहीं मिली है उनको भी ये registration करना है। इसके बाद में सिक्योरिटी डिपॉजिट करनी है। सिक्योरिटी डिपॉजिट थर्टी थाउजेंड government की कंडीशन में, एक लाख bds की कंडीशन में और दो लाख private MBBS की कंडीशन में करना है। तो ये जिनको फर्स्ट और second राउंड में सिक्योरिटी डिपॉजिट कर रखा है उनको सिक्योरिटी डिपॉजिट दोबारा करने की जरूरत नहीं है इसमें। इसके बाद में मेरिट लिस्ट जारी हो जाएगी नाइन्थ दिसंबर ट्वेंटी टू को और ऑनलाइन चॉइस फिलिंग टेन से लेके थर्टीन दिसंबर ट्वेंटी टू तक रहेगी। इसके बाद में result 15 दिसंबर को आ जाएगा और लास्ट डेट ज्वाइनिंग 60 दिसंबर 22 रहेगी। अब इसमें ऐसे कैंडिडेट जिनको first round में seat अलॉट हो चुकी है, जिन्होंने ज्वाइन कर लिया है या फिर जिन्होंने रिजाइन कर दिया है, ये तीनों प्रकार के कैंडिडेट्स इस Counseling के लिए एलिजिबल नहीं है। इस Counseling में वही कैंडिडेट एलिजिबल हैं जिनको फर्स्ट और second राउंड में seat नहीं मिली है या फिर फ्रेश कैंडिडेट हैं जो mop up राउंड में फ्रेश registration कर रहे हैं, वही इसके लिए एलिजिबल हैं। इसके बाद में जो जैसे ही admission हो जाता है private की कंडीशन में सभी कैंडिडेट्स को ये अपना ट्यूशन fees का डीडी डिपॉजिट करना होगा, ये नोडल सेंटर पे करना होगा। सभी कैंडिडेट्स को mop up राउंड का जो प्रोसेस करना है वो नोडल सेंटर पर ही करना है।
तो इस प्रकार के इंस्ट्रक्शंस हैं, ये इसकी वेबसाइट पर इंस्ट्रक्शंस आ गए हैं, ये आप इसकी वेबसाइट सर्च करके देख सकते हैं यूपी की। जो इसमें डीडी बनाना है, director general medical education and training UP payable at Lucknow के नाम से डीडी बनानी है और ये ट्यूशन fees की डीडी बनानी है जब किसी कैंडिडेट को ये seat अलॉट हो जाती है इस mop up राउंड में ऑनलाइन seat. तो ये जानकारी थी यूपी के बारे में, जो चेंजेज हुआ है उसके बारे में। बाकी स्टेट का जैसे भी कोई चेंजेस होगा आएगा हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।